अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे और बहुत खुश होंगे। तो जी आज की मेरी जो वीडियो, जैसे कि आपको पहले ही नज़र आ रहा है कि मेरे पास पड़ी हुई है tibetcream, और कुछ दिन पहले मैंने अपने चैनल पे एक vlog डाला था जिसमें मैंने उस वीडियो में मैंने बताया था कि जी आज हम दस दिन का चैलेंज शुरू करने लगे हैं tibetcream का। तो आज मैं उसी का रिव्यू करने लगी हूँ कि मैंने वो चैलेंज किया और मतलब दस दिन के बाद मुझे कैसे रिज़ल्ट्स मिले हैं इसके। और उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और इस पर कमेंट ज़रूर करें। तो चलते हैं जी अपनी tibetcream के रिव्यू की तरफ। तो जनाब ये मेरे पास tibetcream थी, इसमें मैंने पाँच कैप्सूल्स डाले थे और इसको मैंने सिर्फ़ और सिर्फ तीन दिन यूज़ किया है। मैं अभी आपको खोल के भी दिखा देती हूँ कि मैंने इसको सिर्फ तीन दिन यूज़ किया है। ये देखें जी, इसको मैंने तीन दिन यूज़ किया हुआ है अंदर से, ठीक है। और सेकंड डे जब मैंने इसको यूज़ किया तो मेरे हाथ पे जिस तरह सनबर्न हो जाता है ना किसी की skin पे, उस तरह से ना skin उतरना शुरू हो गई थी मेरे हाथ से। तो मुझे लगा कि शायद आ, किसी चीज़ की वजह से एलर्जी हुई है या कुछ ऐसा हुआ है। तो उसके बाद जनाब मैंने, मुझे ये तो याद ही नहीं था कि मैं tibetcream भी यूज़ कर रही हूँ। तो उसके बाद जी अगले दिन मेरे ज़हन में जब तीसरे दिन मैंने ये यूज़ किया ना, तो बिल्कुल एक वो मेरे हाथ पे निशान में बाद मुझे जनाब ख्याल आया कि जी मैं तो tibetcream यूज़ कर रही थी, तो हो सकता है कि उसी का इन्फेक्शन हो गया हो। तो जनाब मैं आपको बताती हूँ कि तीसरे दिन के यूज़ के बाद मैंने इसको हाथ नहीं लगाया, ना मैंने इसको अपने हाथ पे लगाया है, ठीक है। ये अगर तो आपकी sensitive skin है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप कभी भी ये गलती ना करें। tibetcream में whiteningcapsule मिला के लगाने वाली गलती आप कभी भी ना करें। मैंने ये रिस्क ले लिया है और अल्हम्दुलिल्लाह बचत हो गई है कि मुझे टाइमली समझ आ गई थी कि ये किस वजह से हो रहा है मुझे ना बर्निंग। तो पहले आपके हाथ हल्के से रेड होंगे, फिर आपकी skin उतरेगी और अभी उस हाथ पे मेरे काला सा निशान भी बन गया है। इसका मतलब है कि sensitiveskin वालों के लिए ये इंतहाई डेंजरस है। आप लोग अगर चाहते हैं कि अपनी skin को महफूज रखें तो काइंडली से अपनी skin को बचा लीजिए, ये बिल्कुल अच्छी नहीं है। इससे बेहतर ज़्यादा ये है कि सर्दियों में ना हाथों को काला ही रख ले बंदा, बजाय इसके कि इस तरह से जला ले और सारा कुछ कर ले। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि आप इसे कभी भी यूज़ ना करें अपनी skin पे, कोई फ़ायदा ही नहीं है ऐसे केमिकल्स यूज़ करने का। इससे बेहतर यही है कि आप एलोवेरा जेल लें, उसको अप्लाई कर लें, नेचुरल रेमेडीज़ यूज़ कर लें, बजाय इसके कि ये क्रीम यूज़ कर लें। मैं तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अदा कर रही थी अल्लाह का कहीं मैंने इसको फेस पे अप्लाई नहीं कर लिया हल्का सा भी, मैंने सिर्फ हाथ पे अप्लाई किया और वो भी दो दिन में ही मुझे रिज़ल्ट्स मिल गए इसके। तो ये मेरी एज़ it is रखी हुई है, मैंने यूज़ नहीं की। और मैं आपके लिए भी मेरा सिंसियर जो सजेशन है वो यही है कि आप इसे ना यूज़ करें अगर आपकी sensitiveskin है तो।
अगर आप चाहते हैं कि आपकी sensitive skin सेफ़ रहे तो आप इसे यूज़ ना करें। तो जी ये मेरी आज की छोटी सी एक वीडियो थी आप सबके लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें।